नामस्त फ्रांस आपका मेरी किचन में स्वागत है और आज में बनाने जारी तीन रंगों की सबजी इस रेसिपी के लिए हमें चाहिए एक टीस्पून का लॉंजी, कटे हुए गाजर, मटर और कटे हुए आलू, सबजी को हम पतले आकार में काटेंगे कटे हुए अनियन, दो हरी मिर्च, धनिया पत्ता, एक टीस्पून, ग्रेटेड अद्रक और गोबी के फ्लॉरेट्स गास को मीडियम फ्लेम पर कर लीजिए अब इसमें हम तीन टेबल स्कून ओयल आड़ करते हैं तेल गरम हो जाने पर हम इसमें कलॉंजी डाल देते हूं अब इसमें दो हरी मिर्च और कटे हुए अनियन डाल देते हूं प्याज को अच्छे से भून लीजे जब तक वो सॉफ्ट ना हो जाए अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो मेरे वीडियो को लाइक और शेर कीजिए और मेरे चानल इजी प्यूजीन को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए देखिए अब हमारे प्याज घुन गए है और सॉफ्ट भी हो गए है अब हम इसको पैन में एक तरफ कर देंगे और कटे हुए गोबी को इसमें डाल देंगे गोबी को पैन में स्टर करते रीजिए और अनियन्स को एक ही साइड पर है ने देजिए ग्यास को अब लोँ फ्लेम पर कर लिजिए हम इस पूरी रेसिपी को अब लो फ्लेम पर ही बनाएंगे अब इसमें कटे हुए आलू डाल दीचे आलू और गोबी को मिला लीजे छोड़ी देर भूनने के बाद पान को कवर कर दीजे और तीन से चार मिनित तक इसे पकने दीजे गोबी आलू और पियाज को वापस से मिला लीजे अब हम इसमें कटे हुए गाजर डाल देते हैं गाजर को बाकी सबजियों के साथ अच्छे से मिलाते रहे सबजियों को मिलाने के बाद हम इसमें 3-4 टीज़पून हल्दी पाउडर डाल देते हैं और फिर इसमें स्वाद अनुसा नमक डाल देचे नमक और हल्बी पाउडर को सबजी के साथ अच्छे से मिला लीजिए थोरी देर इसको भूनना है इसकी बाद हम इसमें मटर डाल देते हैं मटर डालने के बाद पैन को कवर कर दीजिए और 2-3 मिनिट तक पकने दीजिए मटर को सबजी के साथ मिला लीजिए फिर सबजी को एक तरफ करके थोरे से जगा पर पैन में ही अद्रक को डाल देजिए अद्रक को हमें इसी टाइम डालना है पहले नहीं डालना है क्योंकि इस सबजी में अद्रक का कच्छा पंच उसका जो टेस्ट होता है वो अच्छा लगता है अद्रक को सबजी के साथ मिला लीजिए और फिर पैन को कवर करके 7-8 मिनिट तक पका लीजिए देखिए सबजी अब सौफ्ट हो गया है और हमें इसमें कोल भी एक्स्ट्रा पानी डालने की जरूरती में है सबजी अपने पानी में ही पक जाएगा पूरी रेसिपी को हमने धीनी आज पर ही कुक करा है अब हम इसमें धन्या पत्ते डाल देते हैं धन्या पत्ते को सब्जी के साथ मिला लीजिए गानिशन के लिए आप उपर से थोड़ा सा और धन्या पत्ते डाल सकते हैं आपकी गाजर, गोबी और मटर की सब्जी तयार है थांक्यू